फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल बनिंग स्पोर्ट इलेवन में। फ्रेंड्स, अभी हम बात करने वाले हैं गुजरात और फ्रेंड्स यहाँ पे चेन्नई के बीच में जो टाटा आईपीएल का पहला मुकाबला यहाँ से खेला जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों टीमों की क्या प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, कौन से प्लेयर यहाँ पे क्या अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो मैच खेला जाएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे स्टेडियम का क्या रोल रहता है प्लेयरों के लिए, वो मैं सारी जानकारी आपको दूँगा। कुछ नए प्लेयर को भी इंक्लूड किया है तो फ्रेंड्स उनकी जो भी मैं जानकारी लेके आया हूँ वो सारी आपको यहाँ से दिखाने वाला हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर सकते हैं और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर दीजिएगा, उससे आगे आने वाले नोटिफिकेशन हमारे वीडियोज़ के आपको आसानी से मिल सकें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच खेला जाएगा अहमदाबाद में। अब फ्रेंड्स यहाँ पे स्टेडियम की बात करें तो जो कि बाउंड्री है फ्रेंड्स यहाँ पे, तो बाउंड्री को यहाँ पे बिग है, तो जो बड़ी बाउंड्री है उस चक्कर में फ्रेंड्स क्या रहता है, कैचेस वगैरह यहाँ पे आसानी से हो सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना, खासकर जब आप यहाँ पे अपनी ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो। आप फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बात करते हैं जो कंसिस्टेंट प्लेयर रहेंगे वो ही यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे प्लेयर ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं दे सकते। तो आप इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, कंसिस्टेंट प्लेयर को आपको अपनी टीम में इंपॉर्टेंट रोल निभाना है और आपको उनको लेना ही है। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम खेलते हैं, पहला मैच जो होता है फ्रेंड्स वो हमेशा अच्छा होता है ग्रैंड लीग के लिए, ये चीज़ मैंने हमेशा आपको बताई है। और पिछले सीजन में जो हमने वीडियोस कवर किए थे उसमें काफ़ी आपको अच्छा विनिंग यहाँ पे कराया है। आप फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए एवरेज इनिंग की बात करते हैं तो लगभग यहाँ पे एक सौ पैंसठ के समथिंग यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहता है और यहाँ पे सेकंड इनिंग का जो स्कोर रहता है वो 155 के आसपास रहता है। फ्रेंड्स एक यहाँ पे वो मैंने देखा था यहाँ पे तो 75% लगभग यहाँ पे पेसर्स को विकेट मिले हैं इस स्टेडियम में जो भी मैचेस अभी तक हुए हैं। और उसके अलावा 25% फ्रेंड्स यहाँ पे जो रिजल्ट इनकर गया है वो स्पिनर्स को लेके आया है। तो एक चीज़ आप बिल्कुल ध्यान में ये भी रख सकते हैं अपनी टीम बनाते समय। फ्रेंड्स यहाँ पे बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फ्रेंड्स यहाँ पे चेन्नई सुपर किंग की तरफ से डेवोन कॉनवे यहाँ से ओपनिंग करने वाले हैं ऋतुराज गायकवाड़ के साथ में। दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं फ्रेंड्स, इस चीज़ का आप ध्यान रखना, बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस रहता है। इसके अलावा Moeen Ali as a allrounder player यहाँ पे खेलेंगे। इसके अलावा अंबाती रायडू चार नंबर पे आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। पाँच नंबर पर फ्रेंड्स यहाँ पे बेन स्टोक्स हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे रविंद्र जडेजा हैं, महेंद्र सिंह धोनी हैं, ड्वेन प्रेटोरियस हैं एज अ ऑलराउंडर प्लेयर हैं। इसके अलावा दीपक चहर भी यहाँ पे बैटिंग कर लेते हैं। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर टू प्लेयर जो मैंने आपको अभी बोला था कि दो प्लेयर यहाँ पे न्यू इंक्लूड हुए हैं, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे समरजीत सिंह है, इनका मैं आपको अभी स्टेट्स दिखाऊंगा कि इन्होंने अभी तक जो मैचेस वगैरह खेले हैं उनमें इनका क्या परफॉर्मेंस रहा है। और यहाँ पे प्रशांत सोलंकी हैं। अगर फ्रेंड्स ये आपके लिए मैच में मेरे हिसाब से मिलना चाहिए, अवेलेबल मिलते हैं तो ग्रैंड लीग में आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं, क्योंकि मैं इनका परफॉर्मेंस क्या रहा है अभी तक वो आपको यहाँ से दिखाने वाला हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात की प्लेइंग इलेवन यहाँ पे अपन देख सकते हैं।
जो कि सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे वृद्धिमान शाह लगभग आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ जाएंगे शुभमन गिल के साथ में। इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं शुभमन गिल। इसके बाद केन विलियमसन बहुत ही शानदार प्लेयर है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। हार्दिक पांड्या कैप्टनसी कर रहे हैं, चार नंबर पे आपको खेलते हुए नजर आएंगे। इसके बाद यहाँ पर राहुल तेवटिया है और फ्रेंड्स यहाँ पे विजय शंकर हैं, राशिद खान है, अल्जारी जोसेफ हैं, मोहम्मद शमी हैं। साई किशोर की भी आपको मैं यहाँ से जानकारी देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे साई किशोर का क्या परफॉर्मेंस रहा है ये मैं आपको बता दूंगा। कुछ मैचेस इन्होंने भी खेले हुए हैं। इसके अलावा शिवम मावी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लगभग तीन प्लेयर ऐसे निकल के आए जो आपके लिए नए से हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पे इनको इनकी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो चलिए मैं आपको यहाँ से तीन प्लेयर की इन्फॉर्मेशन भी यहाँ से दे देता हूँ। फ्रेंड देखिए यहाँ से बात करते हैं प्रशांत सोलंकी की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रशांत सोलंकी की यहाँ पे इनका डेट ऑफ बर्थ वगैरह दिया हुआ है, कितने साल की हो गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए किन किन टीमों से इन्होंने खेला हुआ है, उदयपुर ईगल्स और ये यहाँ पे थाने स्ट्राइकर की तरफ से इन्होंने खेला हुआ है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सबसे इंपॉर्टेंट और राइट हैंड्स के बैट्समैन हैं ये, और ये लेग ब्रेक बॉलर हैं। तो अगर फ्रेंड्स ये खेलते हैं तो ग्रैंड लीग में आपके लिए इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं, इस चीज़ का आप यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखिएगा। चलिए इनका फ्रेंड्स आगे जो मैचेस इन्होंने पिछले पिछले कुछ रिकॉर्ड्स हैं इनके, वो मैं आपको यहाँ से दिखा दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सबसे पहले बात करते हैं इनकी बैटिंग की, बैटिंग स्टेटस की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो मैचेस इन्होंने ओनली खेले हुए हैं जिसमें इनका बैटिंग का कोई परफॉर्मेंस नहीं है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बात करते हैं इनकी बॉलिंग स्टेटस की। बॉलिंग में फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं दो मैचेस में फ्रेंड्स यहाँ पे दोनों इनिंग में खेले हैं, छत्तीस बॉल इन्होंने फेंका है, अड़तीस रन इन्होंने दिया है और दो विकेट यहाँ पे लिए हैं। इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। इकोनॉमी भी अच्छी है, मतलब अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे ये कर सकते हैं। सेकंड प्लेयर फ्रेंड्स मैंने आपको जो बताया है वो है समरजीत सिंह। समरजीत सिंह की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं दिल्ली से हैं ये, और इन्होंने फ्रेंड्स यहाँ पे दिल्ली सुपर किंग ये इनकी टीमों के नाम दिए हुए जहाँ जहाँ से इन्होंने खेला हुआ है। ये फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो राइट हैंड्स के बैट्समैन भी हैं और इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे मीडियम फास्ट बॉलर भी हैं। तो आप यहाँ पे परफॉर्मेंस इनका एक बार देख लीजिए जो भी इन्होंने दिए हुए हैं। कुछ मैचेस की इनकी इन्फॉर्मेशन मेरे पास है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बैटिंग स्टेटस इनकी देखें तो फ्रेंड्स इन्होंने छः मैचेस खेले हुए हैं, तीन इनिंग में इनको मौका मिला है, सात रन का इन्होंने स्कोर किया है। कुछ खास इनका बैटिंग में परफॉर्मेंस रहा नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बात करते हैं बॉलिंग की। तो बॉलिंग में फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी इन्होंने मैचेस खेले हुए हैं सारे यहाँ पे हैं, जितने मेरे को यहाँ पर रिकॉर्ड मिल पाया है, लाभ लाया हूँ आपके लिए। छः मैचेस खेले हुए हैं, छः इनिंग में फ्रेंड्स यहाँ पे 108 बॉल इन्होंने फेंकी हुई है, एक सौ अड़तीस रन इन्होंने दिए हुए हैं और यहाँ पे इन्होंने चार विकेट लिए हुए हैं। अगर खेलते हैं तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा एक एक टीम में करके आप अलग-अलग, अगर आप काफ़ी सारी टीमें लगाते हैं तो अलग-अलग प्लेयर को आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसके अलावा अपन देखते हैं स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात और आपको क्लियर कर दूँ कि आप यहाँ पे चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, डेवोन कॉनवे है, ये स्मॉल लीग की टीम है फ्रेंड्स, ये स्मॉल लीग की टीम है और ये टीम मेरे हिसाब से लगभग लगभग आपको आपके अपोनेंट के पास भी यहाँ पे मिल सकती है। आपको चेंजेस वगैरह चाहने चाहे करना तो फ्रेंड्स यहाँ पे लाइन आउट के बाद चेंजेस भी कर सकते हैं एक आध प्लेयर को लेके। बाकी फ्रेंड्स मैंने लगभग लगभग सारी जानकारी आपको दे दिया हूँ। अब रही फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी वाली बात, तो फ्रेंड्स उसको लेके आप यहाँ पे देखिए केन विलियमसन बहुत शानदार ऑप्शन रहने वाले हैं आपके पास। हार्दिक पांड्या, बेन स्टोक्स, इनके साथ लगभग लगभग स्मॉल लीग में सारे लोग यहाँ पे जाने वाले हैं। और आप यहाँ पे शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ को भी ट्राई कर सकते हैं, जो कि डेवन कॉनवे ओपनिंग करने वाले प्लेयर अच्छे प्लेयर हैं। तो फ्रेंड्स ये कैप्टन और वाइस कैप्टन की फ्रेंड्स यहाँ पे आपके लिए ऑप्शन रह सकते हैं। बाकी थोड़ा सा आप चेंजेस ज़रूर करिएगा ताकि फ्रेंड्स यहाँ पे सेम सेम टीम ना हो सके किसी की भी। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ग्रैंड लीग की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं ग्रैंड लीग में आपके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर वृद्धिमान शाह और ऐसा ओपनर खेलने वाले हैं मेरे हिसाब से जहाँ तक। और फ्रेंड्स ये आपके लिए ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं। आपको कुछ प्लेयर ऐसे मैं यहाँ से दिखाते जा रहा हूँ, आप बिल्कुल फ्रेंड्स इनके साथ ग्रैंड लीग में जा सकते हैं। अगर आप काफ़ी सारी टीमें बनाते हैं तो बिल्कुल आप इनको यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। महेंद्र सिंह धोनी है फ्रेंड्स, सपोज that आपके पास अगर दोनों प्लेयर एक एक टीम में हुआ और नहीं परफॉर्मेंस दिया तो आपको पता है फ्रेंड्स धोनी के कुछ ना कुछ पॉइंट रहेंगे जो आपको ग्रैंड लीग की टीम में बहुत हेल्प यहाँ से करने वाले हैं। आप फ्रेंड्स यहाँ से देखिए बात करते हैं बैटिंग की, तो बैटिंग में फ्रेंड्स देखिए ये लगभग सारे प्लेयर ऐसे हैं जो आपको सारे टीम में मिलने वाले हैं और रायडू इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए, जो कि यहाँ से फ्रेंड्स चार नंबर पे आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इस चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे और प्लेयर के ज़्यादा चांसेस नहीं लग रहे हैं, बाकी मैंने आपको जो जानकारी दी है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपनी टीम क्रिएट कर सकते हैं। बाकी देखिए बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे एज ए ऑलराउंडर तो रविंद्र जडेजा, ये चार पांच प्लेयर ऐसे हैं, चार प्लेयर लगभग आपको स्मॉल लीग की टीम में मिलेंगे। राहुल तेवतिया और पेटोरियस, पेटोरियस भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है फ्रेंड्स, इस चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ये ग्रैंड लीग के प्लेयर हैं आपके लिए। पेटोरियस और राहुल तेवतिया हो फिर अच्छी खासी बैटिंग यहाँ पे कर लेते हैं तेवतिया, पेटोरियस भी बैटिंग कर लेता है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे सेंटनर, सेंटनर के लगभग चांस है फ्रेंड्स यहाँ पे आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे और आपके लिए यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं। एक फ्रेंड्स यहाँ पे रोल विजय शंकर का भी हो सकता है, जो कि थोड़े से मुझे चांसेस इनके कम लग रहे हैं, बाकी लगभग लगभग मैंने जो इन्फॉर्मेशन ली उसके हिसाब से विजय शंकर यहाँ पे आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। तो ये ग्रैंड लीग में है। अगर फ्रेंड्स आप लगभग पाँच छः टीम से ज़्यादा बनाते हैं तो फ्रेंड्स आप तीन चार प्लेयर को अलग अलग टीम में ट्राई करिएगा। मैंने आपको विकेट कीपर से लेके बैट्समैन से लेके एज ऑलराउंडर और चलिए बॉलर के फैक्टर भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो बॉलर की बात करें तो फ्रेंड्स ये आपको स्मॉल लीग के प्लेयर और ग्रैंड लीग के प्लेयर ये सब जगह मिलने वाले हैं आपको। राशिद खान हुआ, यहाँ पे दीपक चहर हुआ, मोहम्मद शमी हुआ, ये प्लेयर अल्जारी जोसेफ, ये प्लेयर लगभग आपको सारी टीम में यहाँ से मिल जाएंगे। इसके अलावा इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं शिवम मावी है, इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं फ्रेंड्स, डेथ ओवर में बॉलें फेंकने वाले प्लेयर हैं, अच्छे प्लेयर हैं।
आपके लिए ग्रैंड लीग में लगभग इंपॉर्टेंट रोल इन्हीं का रहने वाला है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए बात करें तो साई किशोर का मैंने आपको बताया है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। आप ऐसा अगर आपको लाइन आउट के बाद ये फ्रेंड्स यहाँ पे प्लेयर दिखता है तो फ्रेंड्स बिल्कुल आप एक टीम में इनको ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे प्रशांत सोलंकी हैं, इनके बारे में मैं इन्फॉर्मेशन दिया है, बहुत कम लोगों को पता है फ्रेंड्स, अगर ये खेलते हैं तो आपके लिए अच्छे प्लेयर साबित हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे ग्रैंड लीग की टीम अलग अलग क्रिएट करिएगा, काफ़ी ऑप्शन आपको दिया हूँ, स्मॉल लीग की टीम आपको बताया हूँ, आप थोड़ा बहुत चेंजेस करना चाहें तो बिल्कुल यहाँ पर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और आगे फ्रेंड्स जो भी प्लेयर की इन्फॉर्मेशन रहेगी, न्यू प्लेयर रहेंगे, वो आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेके आऊँगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ जो नए प्लेयर हैं वो इन्फॉर्मेशन बहुत कम रहती है, तो ग्रैंड लीग के जो मैचेस रहते हैं उनके परफॉर्मेंस के हिसाब से बहुत डिपेंड करते हैं क्या परफॉर्मेंस उनका रहेगा और क्या उनका पिछले मैचेस में परफॉर्मेंस रहा है, तो वो सारी जानकारी लिए आपके लिए लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी आप प्रेस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।